अगर आप अपने PUBG mobile को बिना किसी लैग के खेलना चाहते हैं, एकदम मक्खन की तरह गेम प्ले चाहते हैं, तो उसके लिए आपको अपने PUBG mobile के अंदर HDR और एक्सट्रीम FPS को इनेबल करना होगा, और ये ऐसे पॉसिबल नहीं है। तो आज मैं आप सभी को Redmi Note 7 जो तीन जी बी रैम वाला फ़ोन है, इसके अंदर high graphics एकदम 100% और high F P S extreme 60 F P S करके और गेम खेल कर दिखाऊंगा, और आपके फ़ोन में भी कैसे होगा तो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो के अंदर। तो यार इतना जब हम मेहनत करते हैं तो यार एक लाइक करके हमें भी सपोर्ट दिखा दिया करो यार। तो सबसे पहले तो आपको प्ले स्टोर से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा, लेकिन ध्यान रखिएगा आपको इसके लिए कुछ पैसे देने पड़ेंगे। लेकिन आज मैं आप सभी को नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका फ्री वाला लिंक आप सभी को दे दिया हूं, तो वहां से जाकर आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपको अपना गेम वेरिएंट सेलेक्ट करना होगा कि आपके पास कौन सा वेरिएंट है। मेरे पास है कोरियन, यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर दिया। अब आपको आ जाना है बेसिक ग्राफिक के सेटिंग में। यहाँ पे मैं आपको जो जो सेटिंग बता रहा हूँ वही आपको करना है। तो सबसे पहले तो आप अपना रेजुलेशन सेलेक्ट कर लीजिए कि किस रेजुलेशन में आप अपने PUBG mobile को खेलना चाहेंगे। तो मैं यहाँ पे 720p में खेलना चाहूँगा, यानी कि HD में। अगर आप मक्खन के जैसा खेलना चाहते हैं तो 720p को सेलेक्ट कर दीजिएगा। अब यहाँ पे आपको ग्राफिक्स को सेलेक्ट करना है कि किस ग्राफिक्स में आप अपने PUBG mobile को खेलना चाहेंगे। तो अगर आप अपने फ़ोन में हाई FPS बिना किसी लैग के खेलना चाहते हैं तो चुपचाप से HDR को सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब आपका जो मेन पॉइंट आता है वो है आपका FPS। देख सकते हैं यहाँ पे आपका लो पे सेट है। तो अब आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको एक्सट्रीम 60 FPS को सेलेक्ट करना है। इससे ज़्यादा का सेलेक्ट मत कीजिएगा क्योंकि आपका फ़ोन तीन जी बी रैम वाला है, ध्यान रखिएगा इस बात को भी। तो एक्सट्रीम 60 FPS को हमने सेलेक्ट कर दिया। अब यहाँ पे आप कलर स्टाइल सेलेक्ट कर लीजिए कि किस में आप खेलना चाहेंगे। तो मैं यहाँ पे कलर में खेलता हूँ, तो मैंने यहाँ पे कलर कर दिया। दोस्तों यहाँ पे एक और ख़ास फीचर आपका ऐड हो चुका है, वो है आपका शैडो। अगर आप अपने गेम के अंदर शैडो चाहते हैं, जैसे पेड़ का, पौधा का, मकान का, ये सब आप अगर शैडो चाहते हैं तो इसे इनेबल रखिएगा। मैं तो बिल्कुल भी पसंद नहीं करता शैडो, तो यहाँ पे मैं इसे डिसेबल कर दूंगा। तो अब आपका ये सेटिंग यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। एक बार मैं फिर से आप सभी को सेटिंग कंफर्म करा दूं। यहाँ पे मैंने रेजुलेशन में HD रखा है 720p, graphics को मैंने HDR रखा है, एफपीएस को मैंने 60 एफपीएस रखा है, स्टाइल को मैंने कलर रखा है और शैडो को डिसेबल कर दिया है। अब आपको कर देना है बैक, और बैक करने के बाद यहाँ पे आपको अप्लाई का बटन दिख रहा होगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहीं से आपको अपने PUBG mobile को रन करना है। तो चलिए मैं आपको फास्ट फॉरवर्ड करके PUBG mobile को रन कर देता हूँ। जब आप PUBG mobile के अंदर आ जाएंगे तो सेटिंग के अंदर जब जाएंगे तो बेसिक सेटिंग में भी आपका कुछ सेटिंग चेंज हो जाएगा, जैसे पिक एंड फायर वाला डिसेबल हो जाएगा तो उसे इनेबल कर लीजिएगा, और भी कुछ कुछ सेटिंग होगा उसे आप खुद से चेक करके इनेबल कर लीजिएगा। अब यहाँ पे हम आ जाते हैं ग्राफिक्स के सेटिंग में, और यहाँ पे अब आप देख पा रहे होंगे कि मेरा यहाँ पे एच डी आर इनेबल हो चुका है और जो एक्सट्रीम हाई 60 एफ पी एस पे मैं अब गेम को खेल सकता हूँ। तो चलिए मैं आपको एक टी डी एम खेल कर दिखा देता हूं। और दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि ये मेरे पास अभी फ़ोन है Redmi Note 7 तीन जी बी वेरिएंट, और देख सकते हैं किस तरीके से हम तीन जी बी वाले वेरिएंट में एच डी आर एक्सट्रीम करके अब हम टी डी एम मैच चालू करने वाले हैं। तो देख सकते हैं हम किस तरीके से तीन जी बी वाले फ़ोन में हाई एच डी आर ग्राफिक्स और 60 एफ पी एस पे हम PUBG को खेल पा रहे हैं। तो इसी तरीके से मैं आप सभी के लिए वीडियो लाते रहता हूं, तो ज़रूर से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बाजू में क्लिक करके बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको ऐसे वीडियो मिस ना हो सके।